हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और इस वीडियो में दोस्तों हम समझने वाले हैं कल जो लिस्टिंग होने वाली है आईपीओ EQ लाइटिंग्स की, उसकी लिस्टिंग डे स्ट्रैटेजी। कल किस तरह की दोस्तों स्ट्रैटेजी रखनी है लिस्टिंग पर, क्या यहाँ पर जो लिस्टिंग होगी उसके अंदर कितने प्रॉफिट होने की संभावना है, और एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जिनको भी नहीं मिला है वो भी क्या करे। इसलिए ये वीडियो सबके लिए है, ऐसा नहीं कि जिनको मिला है सिर्फ उन्हीं के लिए है, जिनको नहीं भी मिला उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट तो प्रॉफिट है ही है, लिस्टिंग है ही है, लेकिन उसके आगे भी कि कितना होल्ड करना चाहिए, क्या करना चाहिए, ये समझेंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स EQ लाइटिंग्स, जिनके पास भी आईपीओ आया उन सबको पता ही है कि आपके पास जो शेयर आया है वो आया है at a price band of 285, दो सौ पचासी रुपये के प्राइस बैंड से आपको शेयर मिला है। कोई मतलब नहीं है 270 का, सिर्फ जो एक प्राइस बैंड आपको ध्यान रखना है वो है 285 रुपीज़ का, और 285 रुपीज़ का आपको एक शेयर मिला है। कितने शेयर्स मिले हैं टोटल मिला के 52 शेयर्स मिले। सबसे पहले कुछ बेसिक क्वेरीज जो है वो हम खत्म कर देते हैं, बिकॉज जिसको लेकर कमेंट्स काफ़ी आ रहे हैं। देखिए सबसे एक जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन निकल के आता है वो यही होता है हमेशा कि हमारे शेयर्स कब डीमैट में शो करेंगे। तो दोस्तों कोई चिंता वाली बात नहीं है, अगर अभी तक आपकी डीमैट में शेयर शो नहीं कर रहे, वैसे तो कर जाने चाहिए, लेकिन नहीं भी करे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वो कल कल में आपको सुबह सुबह से पहले, सुबह सुबह के अंदर ही, यानी लिस्टिंग से पहले आपके डीमैट के अंदर शेयर्स आपको शो होना चालू हो जाएंगे। तो उसको लेकर कोई भी चिंता मत करिए, आपके शेयर्स बहुत ही जल्द आपको शो होना चालू कर देंगे आपके डीमैट के अंदर, जिनको भी अलॉटमेंट मिला है। ये बहुत बार प्रॉब्लम होती है फर्स्ट टाइम जिन लोगों के अलॉटमेंट लगा होता है, जिन्होंने फर्स्ट टाइम किसी आईपीओ में लगाया होता है। बाकी सबको पता ही है कि हाँ एक प्रोसेस होती है, थोड़ा सा टाइम लग जाता है। मोस्टली लिस्टिंग से पहले आपके शेयर्स डीमैट में आ जाते हैं। वैसे तो अब तक आ चुके होंगे, आपके पोर्टफोलियो के अंदर आ चुके होंगे। वो हो सकता है कि आपके बाहर वाले पोर्टफोलियो में शो नहीं कर रहा है, लेकिन अगर आप फॉर एग्जांपल अगर आप Zerodha यूज़ करते हैं तो वहाँ पे आप कंसोल में जाके चेकआउट कर सकते हैं आपके पोर्टफोलियो को, वहाँ पर हो सकता है शेयर्स शो कर रहे हो। वैसे ही अलग अलग जो भी दोस्तों आप डीमैट यूज़ करते हैं उसके अंदर आप जाके चेकआउट कर सकते हैं, राइट। अब टोटल इशू जो था ये पूरा 600 करोड़ का तो था, लेकिन हाँ मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि कल कितने पर लिस्टिंग होने वाली है। अब देखिए लिस्टिंग के लिए हम एक एस्टिमेट ग्रे मार्केट को लेकर चलते हैं। अगर करंट ग्रे मार्केट की मैं बात करता हूँ, अब दो ग्रे मार्केट्स की हम चर्चा करेंगे, दो साइट्स डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स की ग्रे मार्केट चर्चा करेंगे और उस पर एक एस्टिमेशन निकालेंगे। तो जो करंट ग्रे मार्केट यहाँ पर शो हो रही है वो कितने आप देख सकते हैं, नाइन्टी एट रुपीज़। 98 रुपीज़ के आसपास करंट GMP चल रही है। 98 रुपीज़ के आसपास करंट GMP का मतलब है कि करीबन 35% तक का आपको रिटर्न कल मिल सकता है। 35% का करंट अभी प्रीमियम ग्रे मार्केट के अंदर चल रहा है। एक समय पे आज ही, आज के अंदर ही एक सौ बारह रुपये भी पहुंच गई थी, वो तो मार्केट्स गिर गए इसलिए 98 रुपीज़ आ गई। बाजार बढ़ जाते तो ये अभी हो सकता है कि एक सौ बीस रुपये तक हो जाती, बट ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। स्टिल 35% का प्रीमियम दिख रहा है। तो ये तो फर्स्ट वेबसाइट है। एक और सेकंड वेबसाइट पर अगर हम ग्रे मार्केट चेक करें तो जो करंट ग्रे मार्केट यहाँ पर है, एक और डिफरेंट साइड पर है, तो वहाँ पर ऑलमोस्ट फाइव पाँच बज के साठ मिनट के आसपास अभी अपडेट हुई है, मतलब अभी ऑलमोस्ट छः बजे के आसपास अपडेट हुई है। एंड जो ग्रे मार्केट है वो करीबन नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास। तो मेजर डिफरेंस क्या है कि ग्रे मार्केट में गिरावट है थोड़ी बहुत, सौ रुपये से नीचे अभी ग्रे मार्केट चल रही है, एक ये मान के चल सकते हैं। और एक एवरेज हम ले लेते हैं, चलिए नाइन्टी फाइव रुपीज़ ही, ठीक है। नाइन्टी फाइव रुपीज़ क्यों? बिकॉज मेजरली कुछ दो तीन दिनों से नाइन्टी फाइव रुपीज़ पे ग्रे मार्केट ट्रेड कर रही थी। इसका मतलब क्या है कि ग्रे मार्केट अभी नाइन्टी फाइव रुपीज़ पर है, इसका तो हम श्योरिटी से कह सकते हैं कि अलग, क्योंकि देखिए gmp का मतलब क्या होता है, gmp का मतलब ये होता है कि ग्रे मार्केट के अंदर ट्रेडिंग होती है, ठीक है। ग्रे मार्केट में लोग ट्रेड करते हैं, अनलिस्टेड मार्केट होता है, इसको आप सट्टा बाजार कह सकते हैं। और वहाँ पर मोस्टली कहाँ पर अभी ट्रेडिंग हो रही है, at an price of rupees ninety five. इसका मतलब क्या है कि वहाँ पे एक्सपेक्टेशंस काफ़ी हाई है कि कम से कम नाइन्टी फाइव रुपीज़ तो मिलने वाले हैं। अभी कम से कम है, ये बात ध्यान रखिए। तो अब हमारा लिस्टिंग एस्टिमेट क्या होगा, चलिए ये समझ लेते हैं। तो समझते हैं कल कितने पर लिस्टिंग हो सकती है। तो सबसे पहले तो आपके दोस्तों जो शेयर्स हैं, राइट, जो आपके पास शेयर्स हैं वो हैं at a price of rupees two hundred and eighty five. Two hundred and eighty five के आपके पास कुल मिला के फिफ्टी टू शेयर्स हैं, ठीक है। अब अगर एस्टिमेटेड में सिर्फ बात करता हूँ gmp को लेकर, क्योंकि जो करंट ग्रे मार्केट है वो शो कर रहा है कि आपको ग्रे मार्केट दिख रहा है नाइन्टी फाइव रुपीज़ का, ठीक है, फिफ्टी टू शेयर्स है, ठीक है, नाइन्टी फाइव रुपीज़ का करंट ग्रे मार्केट है। इसका मतलब क्या है कि जो प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशंस करंटली gmp चल के मान के चल रहा है वो है दोस्तों at around four thousand nine hundred and forty rupees. चार हज़ार नौ सौ चालीस रुपये दोस्तों यहाँ पर मिल सकते हैं अकॉर्डिंग टू अगर मैं ग्रे मार्केट चलता हूँ, यानी जिनको भी लगा है कम से कम यहाँ पर एक्सपेक्टेशंस कितने की है, कितने के प्रॉफिट की है, वो है दोस्तों at around four thousand nine hundred and forty rupees. इसकी एक्सपेक्टेशन जो है वो मार्केट करके चल रहा है अगर ग्रे मार्केट की मैं बात करता हूँ तो। होपफुली तो आपको समझ आएगा कि कम से कम चार हज़ार नौ सौ चालीस रुपये का प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशंस तो करके आपको चलनी ही चाहिए। बट ऐसा नहीं कि जो ग्रे मार्केट दिखाती है उसका एग्जैक्ट ही होने वाला है। देखिए ग्रे मार्केट बताती है एक व्यू कि हाँ इतनी होनी चाहिए, इसके ऊपर भी हो सकती है और इसके नीचे भी हो सकती है, इसकी भी एक्सपेक्टेशंस रहती है। तो ये बात आपको हमेशा समझ में आनी चाहिए कि ग्रे मार्केट का मतलब ये नहीं है कि जो ग्रे मार्केट है उतना ही होने वाला है, तो कितना हो सकता है अब ये दोस्तों हम समझते हैं, ठीक है, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है कि क्या एक्सपेक्टेशंस करके चलनी है ग्रे मार्केट से। क्योंकि होता क्या है ना कि काफ़ी लोग समझ लेते हैं कि जितना करंट ग्रे मार्केट है उतना ही लिस्टिंग होने वाला है, ऐसा नहीं है दोस्तों। तो 52 शेयर्स तो आपके पास है, एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस आप मान के चलिए इसकी जो मेरे हिसाब से होने वाली है, अगर मैं एक रेंज बताता हूँ, मैं कभी भी एग्जैक्ट लेवल्स के ऊपर बात नहीं करता हूँ, लेकिन एक रेंज की बात करता हूँ मैं। तो दोस्तों जो रेंज मेरे को मान के चलनी है इस इशू के लिस्टिंग की वो है एट अराउंड, यानी जो इसकी लिस्टिंग होने वाली है वो कहाँ पे हो सकती है।
285 का आपके पास शेयर है, राइट। कम से कम मैं मानता हूँ कि यहाँ पर सौ रुपये आपको मिलेंगे कम से कम, यानी थ्री एट्टी फाइव रुपीज़ तक तो ये लिस्ट होना चाहिए किसी भी हाल में। इसकी एक्सपेक्टेशंस काफ़ी हाई है, बट क्योंकि ग्रे मार्केट अभी मात्र पाँच रुपये उससे नीचे चल रही है, यानी अराउंड थ्री एटी रुपीज़ दिखा रही है एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस। इसका मतलब अगर मैं एक रेंज की बात करता हूँ तो क्योंकि एक लोअर रेंज लेना इंपॉर्टेंट हो जाता है कभी कभार, उसका कारण क्या है, सिंपल रीज़न है मार्केट्स का उथल पुथल। आज भी बाजार थोड़े से नीचे थे तो एक रेंज हम बनाएंगे जो रेंज होने वाली है, क्योंकि देखिए एक अप्रॉक्सीमेट लेवल तो कौन सा है थ्री हंड्रेड एटी फाइव रुपीज़ क्या इस पर लिस्टिंग होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर जो एक रेंज हम मान के चलेंगे वो है अराउंड थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी से लगाकर कितना चार सौ दस रुपये। अब चार सौ दस रुपये का फिगर कैसे आया और तीन सौ सत्तर का फिगर कैसे आया? देखिए प्लस माइनस लेके चलना पड़ता है। प्लस माइनस में मान के चलता हूँ कि थ्री एटी फाइव से पंद्रह रुपये या तो नीचे खुल सकता है और ऊपर में ज़्यादा ज़्यादा मैं क्यों लेके चल रहा हूँ, रीज़न सिंपल है, एक अच्छा मार्केट है। अच्छा मार्केट का मतलब क्या है? अच्छा मार्केट का मतलब यही है कि देखिए बाज़ार के अंदर कोई नेगेटिविटी नहीं है। बाज़ार जो मेनली प्रॉफिट टेकिंग दिखा रहा है वो क्योंकि रोज़ बढ़ रहा है, तो प्लस माइनस में माइनस में पंद्रह रुपये लेके चलेंगे और प्लस में पच्चीस रुपये लेके चलेंगे। अगर यही मार्केट्स ख़राब होते तो मैं माइनस में पच्चीस रुपये लेके चलता और प्लस में पंद्रह रुपये लेके चलता। तो सिंपल बात है यहाँ पर कि यहाँ पर जो लिस्टिंग होने वाली है उसमें कल तीन सौ सत्तर रुपये से लगाकर चार सौ दस रुपये के बीच में लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। जो दोस्तों प्रॉफिट की संभावना है, अब प्रॉफिट की संभावना कितनी होने वाली है ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है, राइट। तो प्रॉफिट कितना होने वाला है? प्रॉफिट होने वाला है दोस्तों 85 शेयर, 85 रुपीज़ के अगर एक ग्रे मार्केट भी लेके चलते हैं तो मिनिमम प्रॉफिट चार हज़ार चार सौ बीस का, कम से कम चार हज़ार चार सौ बीस रुपये का प्रॉफिट तो होना ही चाहिए। और मैक्सिमम प्रॉफिट दोस्तों कितना हो सकता है? मैक्सिमम प्रॉफिट आप मान के चलिए यहाँ पर हो सकता है, जिसकी एक्सपेक्टेशन करके चलनी चाहिए, वो है साढ़े छः हज़ार रुपये, राइट, साढ़े छः हज़ार रुपये। सिंपल है, eighty five into fifty two and one twenty five into fifty two. इस तरह के दोस्तों एक्सपेक्टेशंस करके चलनी चाहिए, सिंपल बात है। तो होपफुली ये तो आपको समझ में आ गया होगा। अब क्या करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए, क्या कंपनी होल्ड करनी चाहिए? देखो आपने आपका व्यू क्या है ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपने आईपीओ लगाया था सिर्फ लिस्टिंग डे के लिए कि लिस्टिंग हो जाएगी और जैसे मेरा गेन होगा मैं सेल कर दूंगा, तो बिल्कुल आप निकल सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई हड़बड़ी नहीं है, कोई जल्दबाजी नहीं है, आपके पास कैश है, तो फिर बिल्कुल आप होल्ड कर सकते हैं। या फिर मैं एक सबसे अच्छा आपको पॉइंट बताता हूँ, जिनको पैसा यहाँ पर अपना सेव भी करना है या फिर कह सकता हूँ कि पैसा यहाँ पर थोड़ा बहुत निकालना भी है, वो ये कर सकते हैं कि अपने प्रॉफिट के शेयर्स बेच दें। मतलब मान लीजिए कि आपका पूरा क्वांटिटी है पंद्रह हज़ार की, अब उसके ऊपर आपको मुनाफा हो रहा है छः हज़ार का, तो जो छः हज़ार रुपये की वैल्यू के शेयर्स है उसको सेल आउट कर दीजिए, बाकी के होल्ड करिए, राइट। इससे होगा क्या, आपका जो कैपिटल है वो तो वो वैसा का वैसा रहेगा, लेकिन स्टिल आपके पास आपका प्रॉफिट आ जाएगा।
और फिर उस कंपनी को आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। कंपनी लॉन्ग टर्म होल्ड करने लायक है, हंड्रेड परसेंट है। कंपनी बहुत बढ़िया कर रही है, लगातार कंपनी के मुनाफे बढ़ रहे हैं, रेवेन्यूज़ बढ़ रहे हैं, मार्केट शेयर गेन हो रहा है, तो आई थिंक ज़्यादा नेगेटिविटी नहीं है इस कंपनी को लेकर। और रिसेंटली मैंने यही नोटिस किया है कि देखिए अच्छी कंपनीज रिटर्न दे के जाती है, आईपीओ के बाद भी रिटर्न दे के जाती है। तो ये है कि आपका व्यू क्या है। अगर आपका व्यू थोड़ा सा भी लॉन्गर टर्म का है तो बिल्कुल एक वर्थ कंपनी है होल्ड करने के लिए। लेकिन अगर आपका व्यू सिर्फ लिस्टिंग गेन का है तो अच्छी बात यही है कि आप अपना पैसा लिस्टिंग डे पर निकाल दे, जितना मुनाफा हो रहा है उतना लेकर निकल जाए, बिकॉज मुनाफा तो होने की एक्सपेक्टेशंस काफ़ी ज़्यादा हाई है, नुकसान की काफ़ी कम है, मैं आपको कह देता हूँ। बट स्टिल मार्केट्स है, मार्केट्स अपने आप में बलवान होते हैं, प्रिडिक्ट करना बहुत मुश्किल होता है, तो कभी भी कुछ हो सकता है। लेकिन जैसा मैंने कहा कोई चिंता वाली बात नहीं है, कंपनी बढ़िया है, ये बात का आपको ध्यान रखना है। अब एक और बात, वो लोग क्या करें जिनको आईपीओ नहीं मिला, ये एक सबसे बड़ा क्वेश्चन होने वाला है, बिकॉज जिन लोगों को आईपीओ नहीं मिला है उनका क्या, वो क्या करना चाहिए। तो साफ बात है दोस्तों, अगर इसकी लिस्टिंग, अगर इसकी लिस्टिंग होती है दोस्तों करीबन तीन सौ पचास रुपये के नीचे, कितनी, थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ के नीचे इसकी लिस्टिंग होती है तो एक अच्छा बाय बन सकता है। जी हाँ, साढ़े तीन सौ रुपये के बिलो अगर लिस्टिंग हुई तो एक अच्छा बाय बन सकता है। लेकिन अगर यहाँ पे लिस्टिंग चार सौ रुपये से ज़्यादा होती है, या फिर मैं कहता हूँ साढ़े तीन सौ रुपये से भी ज़्यादा होती है, तो थोड़ा बहुत वेट कर सकते हैं, थोड़ा बहुत प्रॉफिट टेकिंग के बाद स्टॉक के अंदर एंट्री ली जा सकती है, ये बात सिंपल है। लेकिन अगर जैसे मैंने कहा साढ़े तीन सौ के नीचे लिस्टिंग होती है तो बिल्कुल ये एक अच्छा कंटेंडर बन सकता है आपके पोर्टफोलियो का, आपके पोर्टफोलियो के अंदर इस अपना हिस्सा बना सकता है, बिकॉज मार्केट्स के एक्सपेक्टेशंस के काफ़ी बिलो इसकी लिस्टिंग हो जाएगी। तो यही था दोस्तों इस वीडियो के अंदर, होपफुली आप सबको समझ में आया होगा, होपफुली आपके सारी क्वेरीज को मैंने सॉल्व किया होगा। इस वीडियो में तो इतना ही था। Thank you friends watching this video.